दोस्तों, वैसे तो ऑनलाइन पैसे कमाने के बहुत सारे तरीके हैं और पैसा सभी की ज़रूरत है, बिना पैसे के बात भी नहीं बनती। अगर आप YouTube पे या Google पे सर्च करोगे ऑनलाइन मेकिंग मनी या कोई भी ऐसी क्वेरी अगर आप टाइप करते हो तो अक्सर आपको ब्लॉग मिलेगा, YouTube चैनल मिलेगा, आप एफिलिएट मार्केटिंग से पैसे कमा सकते हो, वर्डप्रेस से कमा सकते हो, फ्रीलांसिंग करके कमा सकते हो, कई सारे तरीके हैं। एक नया तरीका मैंने और खोज निकाला है जिससे आप बिना स्किल के ऑनलाइन पैसे कमा सकते हो एंड ट्रस्ट मी आप डॉलर्स में अर्निंग कर सकते हो। तो यहाँ पे जो मेथड हम यूज़ करने वाले हैं वो है Google Maps. पूरा वीडियो देखिएगा, डिटेल में सारी स्ट्रेटजी मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अच्छी खासी इनकम जनरेट कर सकते हो। फर्स्ट टाइम अगर मेरे चैनल पे आना हुआ है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट जरूर करें। एट दी एंड अगर ये online making money idea आपको पसंद आए, काम का लगे, तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए इस वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई Saddam Kassim. अब Google Maps से अर्निंग करनी है तो सबसे पहला स्टेप है कि आपको इस वेबसाइट पे आना है, Moz dot com. S E O से रिलेटेड टूल्स वगैरह प्रोवाइड करती है ये वेबसाइट। यहाँ पर आपको साइटेशंस बाय कैटेगरी देखने को मिलेंगी। यहाँ पे कई सारे बिजनेस कैटेगरीज हैं, जैसे कि डेंटिस्ट है, डॉक्टर्स है, एजुकेशन है, बेकरीज है, बैंक्स हैं, बार्स हैं, ब्यूटी सैलॉन्स हैं, रेस्टोरेंट्स वगैरह है। ऑलमोस्ट जितनी भी बिजनेस कैटेगरीज हैं उन सब की लिस्ट आपको यहाँ पे मिलती है। इस पेज का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। अब हम यहाँ पर एक बिजनेस कैटेगरी चूज करेंगे, लेट्स से ब्यूटी सैलॉन्स। तो स्टेप टू है, आपको गूगल पे जाना है और यहां पर आप टाइप करोगे Google Maps. तो सबसे टॉप पे Google Maps की ऑफिशियल वेबसाइट आपको मिलेगी। Let's click on it. अभी राइट now मैं इंडिया से हूं तो इंडिया का मैप यहां पे दिख रहा है। आप जिस भी कंट्री से इस वीडियो को देख रहे होगे आपके एंड पे आपका कंट्री दिखाई देगा। टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे गूगल मैप का सर्च बॉक्स है। अब यहां पे आप टाइप करोगे B E A U T Y S A L O N in United States. United States में क्यों सर्च कर रहे हैं ब्यूटी सैलॉन्स को? क्योंकि हमें डॉलर्स में अर्निंग करनी है। यूनाइटेड स्टेट की करेंसी मजबूत है तो यूएस के कस्टमर्स हमें पकड़ने हैं। ना अब यहां पर अगर हम गौर करें तो आप देखोगे ब्यूटी सैलून कैटेगरी में कुछ ही बिजनेसेस हमें दिखाई दे रहे हैं। जैसे हम जूम इन करेंगे तो कुछ बिजनेस और हमारे सामने आ सकते हैं। ओवरऑल हमें यूएसए कस्टमर्स को ही टारगेट करना है। लेफ्ट हैंड साइड पे उन सारे बिजनेसेस की लिस्ट आपको देखने को मिलेगी जो इस पर्टिकुलर कैटेगरी में रजिस्टर्ड है। जैसे एक बिजनेस है सैलून स्पा डब्ल्यू। अगर आप इसकी रेटिंग एंड रिव्यूज पे ध्यान दोगे तो यहां पर देखो सोलह सौ इक्यावन लोगों ने इसको रेटिंग्स दिया हुआ है। सबका जो एवरेज निकल के आ रहा है वो फोर पॉइंट नाइन स्टार रेटिंग, मतलब सर्विस बहुत बढ़िया है, नंबर ऑफ रिव्यूज भी बहुत ज्यादा है। तो इस बिजनेस को हम नहीं पकड़ेंगे। दूसरा बिजनेस है बॉयज सैलून एंड स्पा। इसकी भी रेटिंग्स 4.3 स्टार है, लेकिन नंबर ऑफ रिव्यूज जो हैं वो कम है, सिर्फ 93 लोगों ने ही इसको रेटिंग एंड रिव्यूज दिया हुआ है।
अब यूएस में हर एक बिजनेस ओनर इस चीज को बड़ा इंपॉर्टेंस देता है कि अगर उसके बिजनेस पे रिव्यूज एंड रेटिंग्स कम है तो उसको कम बिजनेस मिलेगा, ज्यादा रेटिंग एंड रिव्यूज है तो उसको ज्यादा बिजनेस मिलेगा। तो रेटिंग एंड रिव्यूज का ही सबसे बड़ा खेल होता है। तो यहां पर हम ऐसे बिजनेस की लिस्ट बनाएंगे जिनके पास रिव्यूज एंड रेटिंग्स के जो नंबर्स हैं वो कम हैं, मतलब नंबर ऑफ रिव्यूज कम है बट रेटिंग्स उनकी अच्छी है, सर्विस अच्छी है। जैसे कि एक ये बिजनेस है, तो आप एक काम करोगे, गूगल शीट ओपन कर लेना या एक्सेल वगैरह भी आप ओपन कर लेना। एक कॉलम को आप टाइटल दोगे बिजनेस नेम और दूसरे को कॉन्टैक्ट डिटेल्स। अब ये वाला जो एक बिजनेस है इस पर आप क्लिक करोगे तो इसकी डिटेल्स आपको इस तरह से पॉपअप में राइट हैंड साइड पे दिखाई देती है। यहां पर आप देखो इनकी एक वेबसाइट भी है, आपको सिंपली इस एरो पे क्लिक करना है और इनकी ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगी। नाउ स्क्रॉल डाउन करते हैं, हमें फाइंड आउट करना है इस बिजनेस का ईमेल एड्रेस। तो मुझे यहाँ पे ये ईमेल एड्रेस मिल गया, आप सिंपली इस ईमेल को उठा लो और कॉपी कर लो। फिर एक्सेल शीट में जाएंगे और यहाँ पर इसे हम पेस्ट करेंगे और बिजनेस का नाम आप यहाँ पे टाइप कर दोगे। बिजनेस का नाम क्या है, बॉय सलो एंड स्पा। तो यहाँ से मैंने इसे भी कॉपी किया और पुट कर देंगे इस वाले बॉक्स में लाइक दिस, ठीक है। फॉर्मेटिंग वगैरह अपने हिसाब से आप कर लेना। अभी यहाँ पे मल्टीपल फॉन्ट्स हैं। दूसरा बिजनेस और सर्च करते हैं, जैसे कि एक बिजनेस और है सोलह सलों स्टूडियो। इनके पास रेटिंग्स तो अच्छी हैं, 4.7 है, लेकिन जो नंबर ऑफ रेटिंग्स है वो कम है, 39 है। तो इसे भी आप ओपन करोगे, इनकी भी ऑफिशियल वेबसाइट पे चलते हैं और यहाँ पर इनका भी ईमेल एड्रेस दिया हुआ है। लेट्स कॉपी इट, आप इस बॉक्स में पेस्ट करो और बिजनेस का नाम क्या है, सोलह सलों इन लेविसविले, कोई जगह है वहां पे, ठीक है। तो इसको भी हम यहाँ पे पुट कर देते हैं, इसकी भी हम फॉर्मेटिंग कर देते हैं। अब इसी तरह से आप एक एक करके डिफरेंट डिफरेंट बिजनेसेस को एनालाइज करोगे, उनकी पूरी एक लिस्ट निकालोगे। अभी आपको मैं समझाता हूं असल में अर्निंग कैसे होने वाली है। जब आपके पास 8-10 बिजनेस की लिस्ट बन जाएगी, फिर आप इन कस्टमर्स को रीच आउट करोगे। क्योंकि ये business owners हैं, मतलब ये बिजनेस चला रहे हैं, इनकी वहां पे अच्छी खासी कमाई है। अगर आप इनको अच्छी सर्विस प्रोवाइड कर सकते हो, इनको रिव्यूज एंड रेटिंग्स अरेंज करवा सकते हो जेन्युइन तरीके से, तो ये आपको अच्छा खासा पे आउट करेंगे। इवन ये लॉन्ग टर्म बिजनेस भी चलता रहता है। अब हमें तो नहीं मालूम ना रिव्यूज एंड रेटिंग्स कहां से मिलेगा, हम कैसे रिव्यूज एंड रेटिंग्स अरेंज करवाएंगे। तो उसके लिए हम एक सर्विस यूज करने वाले हैं। तो स्टेप 3 रहेगा, आपको वेबसाइट ओपन करनी है F I V E R R dot com, Fiverr dot com. ये एक फ्रीलांसिंग मार्केट प्लेस है जहां पर वर्ल्ड के टॉप के फ्रीलांसर्स अपनी फ्रीलांसिंग सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। तो आपको करना कुछ नहीं है, इस वेबसाइट पे आना, टॉप राइट कॉर्नर पे साइन अप का बटन रहेगा, एक free of cost account create कर लेना। साइन इन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। अब यहां पे एक सर्च बॉक्स है, इसमें आप टाइप करोगे Google Maps और एंटर पुश कर देना। अब यहां पर बेसिकली होता क्या है, जैसे कि एक यहां पे फ्रीलांसर है जाहिद एम करके, ये अपनी सर्विस प्रोवाइड करते हैं। इसी तरह से एक है डैनियल एस, ये अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, कोई भी स्पेसिफिक सर्विस ये प्रोवाइड करेंगे। साहिल अली है, ये भी सर्विस प्रोवाइड करते हैं। एसईओ क्वीन नाम से एक प्रोफाइल बना हुआ है, ये भी कोई सर्विस प्रोवाइड करते हैं। तो ये जो सर्विसेज यहाँ पे मेंशन्ड है बेसिकली, इसे हम गिग कहते हैं। फाइवर डॉट एक फ्रीलांस मार्केट प्लेस है जहां पे वर्ल्ड के डिफरेंट डिफरेंट फ्रीलांसर्स अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। तो यहां पर जैसे कि अब एक मुझे गिग दिखाई दे रहा है, इसे हम गिग भी कहते हैं सर्विस को। ये एक बंदा है डैनियल एस, इसने लिखा हुआ है I will do 350 Google Maps citations for local business SEO। मतलब साढ़े तीन सौ बिजनेसेस के लिए ये लोकल एसईओ कर सकता है जो गूगल मैप पे रजिस्टर्ड है। इसका प्राइस कितना है, चार सौ सैंतीस रुपए से स्टार्ट करता है अपनी सर्विसेज को, फिर डिफरेंट डिफरेंट इसने प्राइसिंग प्लान बनाए होंगे। तो हमें यहाँ पे कोई ऐसा गिग ढूंढना है जो रिव्यूज एंड रेटिंग्स में काम करता हो। अब वैसे फाइवर पे directly reviews and rating mention करना अलाउड नहीं है, इसलिए ये लोग अपनी प्रोफाइल पे ऐसा कुछ लिखते नहीं है। बट जितने भी यहाँ पे गूगल मैप से रिलेटेड गिग्स प्रोवाइड कर रहे हैं लोग, ये लोग रिव्यूज में भी डीलिंग करते हैं। तो लेट से मुझे इस बंदे को हायर करना है, ठीक है, मैं एज अ मीडिएटर काम करूंगा, मुझे क्लाइंट लेके आना है। मान लो मुझे कोई क्लाइंट यूएस का मिल गया, उसे रिव्यूज एंड रेटिंग्स चाहिए, तो अब मैं यहां से एक बंदे को हायर करूंगा जो रिव्यूज एंड रेटिंग्स अरेंज करवा सकता है। ये जो बीच की इनकम होगी वो मैं अपने पास रखूंगा। तो पहले मैं इस प्रोफाइल को ओपन करूंगा। अब यहां पे इसका इंडिविजुअल पेज ओपन हो गया। तो यहां पर आप देखो इसके तीन प्राइसिंग प्लान दिए हुए हैं। बेसिक प्लान है जिसमें 50 मैप साइटेशन की सर्विस देगा, चार सौ सैंतीस रुपए ये चार्ज करेगा इंडियन रुपीज है। स्टैंडर्ड प्लान में डेढ़ सौ बढ़ जाते हैं और प्रीमियम प्लान में साढ़े तीन सौ बढ़ जाते हैं। इसको हायर करने से पहले आप इनसे डायरेक्टली बात भी कर सकते हो। यहाँ पर जब कॉन्टैक्ट मी का ऑप्शन है, आप चैट बॉक्स में जाके इनसे डायरेक्टली बात करो, प्राइसिंग वगैरह डन करो। मान लेते हैं एक कस्टमर है यूएस का जो आपको एक रिव्यू का 50 सेंट्स देने को तैयार है। 50 सेंट मतलब आधा डॉलर, आधा डॉलर इन द सेंस चालीस रुपए एक रिव्यू का, और ये बंदा आपसे बीस रुपए चार्ज करता है एक रिव्यू का, तो आपके पास सीधा सीधा बीस रुपए बचते हैं पर रिव्यू, ठीक है। रिव्यू का बहुत ज्यादा अमाउंट नहीं मिलेगा, बट नो डाउट अगर आपके पास ज्यादा ऑर्डर्स हैं तो आप ज्यादा इनकम जनरेट कर सकते हो, ठीक है। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको एक कस्टमर चाहिए यूएस से जिसको रिव्यूज चाहिए। फाइवर पे आओ, एक बंदे को हायर करो और सीधा उस बिजनेस के लिए रिव्यूज एंड रेटिंग्स अरेंज करवाओ। वो क्लाइंट आपको अमाउंट पे करेगा, अमाउंट का आप 50% एक फ्रीलांसर को दे दो, 50% आप अपने पास रखो। ये एक अच्छा तरीका है ऑनलाइन इनकम जनरेट करने का, क्योंकि यूएस में ऐसे बहुत सारे business owners हैं जो रिव्यूज एंड रेटिंग्स की अहमियत को समझते हैं, उन्हें रिव्यूज एंड रेटिंग्स चाहिए तभी उन्हें अच्छा बिजनेस मिलता है। तो आप ये सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं। अब रही बात कि हम क्लाइंट को रीच आउट कैसे करेंगे, क्लाइंट हमें कैसे रिस्पॉन्ड करेगा, हमारे ईमेल को कैसे सीरियस लेगा, तो उसके लिए मेरे पास पूरा एक ईमेल टेम्पलेट रेडी है, मैं आपको दिखा देता हूं। तो यहां पर मैंने एक टेम्पलेट रेडी किया हुआ है, आप चाहो तो इस वीडियो को पॉज करके इस पूरे टेम्पलेट को अपने पास लिख भी सकते हो, नोट कर सकते हो। तो यहां पे सबसे पहले एक सब्जेक्ट है, आपको ईमेल बेसिकली भेजना होता है उन क्लाइंट्स को जो यूएस में रहते हैं, अपने बिजनेस को ऑपरेट करते हैं। सब्जेक्ट में आप ऐसा कुछ मेंशन कर सकते हो, enhance your salon's visibility with our proven review and rating boost service, और यहां पे ऐसा भी मेंशन कर देना on Google Maps. Then after यहां पे मैटर दिया हुआ है, ये ईमेल का कंटेंट रहेगा, जैसे कि डियर और सलोन का नाम आप यहां पुट कर सकते हो। मान लो आपने सलोन यहां पे मेंशन किया है बीवी या बीवॉय जो भी था, बीवॉय सलोन सर्विसेज, ठीक है, ऐसा कुछ। देन ये ईमेल का कंटेंट है, I hope this email finds you well, my name is, आप अपना नाम यहाँ पे पुट कर दोगे, and I specialised in helping beauty salons like your stand out on Google Maps with bespoke review service. तो यहाँ पे सारी चीज़ें मेंशन की हुई हैं, रिव्यूज़ क्यों ज़रूरी है, आप क्या क्या सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हो, और अपनी सारी डिटेल आप नीचे मेंशन कर दोगे, आपका पूरा नाम, पोजीशन, कंपनी नेम। अगर आप कंपनी के तौर पर ऑपरेट कर रहे हो तो कंपनी नेम पुट कर सकते हो, या फिर आप सिंपली अपना नाम भी पुट करोगे तो भी चलेगा। लेकिन एक रिकमेंडेशन ज़रूर है कि आप अपनी वेबसाइट ज़रूर बना के रखना। अगर आपकी वेबसाइट होगी ना तो यूएस के लोग उस बिजनेस को सीरियस तरीके से देखते हैं। अगर आपकी वेबसाइट यहाँ मेंशन रहेगी तो वो समझेंगे भाई कि हाँ आप प्रोफेशनल तरीके से इस बिजनेस को ऑपरेट कर रहे हो, जो रिव्यूज एंड रेटिंग्स वाला बिजनेस है। तो आपको अपनी वेबसाइट जरूर रेडी रखनी है। अगर वेबसाइट नहीं बनाना आता है तो आपको किसी को हायर करने की जरूरत नहीं है। मैं ऑलरेडी एक फ्री ट्यूटोरियल पहले ही बना चुका हूं अपने YouTube चैनल में, जिसमें बिना कोडिंग के आप अमेजिंग वेबसाइट बना सकते हो आज की डेट में। इस वीडियो को जाकर जरूर देखिएगा, बिना कोडिंग के आप एक प्रोफेशनल वेबसाइट खुद से आज की डेट में बना के लॉन्च कर सकते हो। तो ये पूरा बिजनेस मॉडल होने वाला है। आप गूगल मैप की हेल्प से इस तरह से कस्टमर्स को रीच आउट कर सकते हो। यूएसए कस्टमर्स रिव्यूज एंड रेटिंग्स को बहुत इंपॉर्टेंस देते हैं। उन क्लाइंट्स को पकड़ो, फाइवर से एक बंदे को हायर करो, उसे काम दे दो, और बीच में जो भी आपका इंसेंटिव बचता है, जो भी आपकी इनकम बचती है, वो आप अपने पास रखोगे। ठीक है, तो इसमें किसी तरह का स्किल की जरूरत नहीं पड़ने वाली है, बस थोड़ा सा आपको दिमाग इस्तेमाल करना है और आप बहुत अच्छी इनकम जनरेट कर सकते हो। अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करें, वीडियो को लाइक भी कर दीजिए और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि इसी तरह के और भी नए नए आइडियाज मैं आपके लिए आगे लेकर के आता रहूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।